Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. देखिए सिक्स सेमेस्टर के वीडियो की स्टार्टिंग हो चुकी है, सिक्स सेमेस्टर स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहले मैंने सेकंड सेकंड जो आपका पेपर है which is our numerical analysis that is N A, chapter one से स्टार्ट कर रहा हूँ। तब किया हुआ है लास्ट वीडियो में फाइनाइट डिफरेंसेस, कुछ ऑपरेटर्स के बारे में पिछले वीडियो में बात हुई थी। हम लोग numerical analysis की स्टार्टिंग कर चुके थे। नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पे मैंने वो छोड़ा था एग्जैक्टली वहीं से स्टार्ट कर रहा हूँ। जो तीन टाइप मैंने बताए थे डिफरेंसेस, डिफरेंस ऑपरेटर के या डिफरेंसेस के, फॉरवर्ड, बैकवर्ड और सेंट्रल, ठीक है, उनके टाइप बताए थे। एक shift operator पढ़ा था पिछले वीडियो में, इन्वर्स शिफ्ट पढ़ा था, फॉरवर्ड कैसे किया जाता है, बैकवर्ड कैसे किया जाता है, ठीक है। तो अब forward difference का यूज़ क्या है वो हम लोग आगे पढ़ेंगे, उसके कुछ कंसिक्वेंसेस, कुछ परिणाम पढ़ेंगे, ठीक है। इस वीडियो में कोशिश रहेगी कि इस वीडियो, जैसे होता ये है चैप्टर जब भी स्टार्ट होता है, कोई बुक स्टार्ट होती है तो वो थोड़ी सी उसके बेस को मजबूत करने के लिए उसे थोड़ा अच्छे से पढ़ना होता है। एक बार ही बेस बन जाता है बच्चों, फिर उसके बाद हमें कोई दिक्कत नहीं होती है, फिर फटाक से स्पीड पकड़ते हैं जैसे हम लोगों ने पिछले सेमेस्टर में पकड़ी थी। एंड कर दिया था, कई सारे एक्स्ट्रा चीज़ों का रिविज़न, mcqs कई सारे थे। तो चलिए यहाँ पे हम लोग forward difference को पढ़ते हैं, क्या होता है। छोटे छोटे शॉर्ट तरीके से मैं इनको बताता चाहूँगा, कोई भी पॉइंट नहीं छोड़ूंगा, शॉर्ट तरीके से शॉर्ट नोट्स की तरह बताऊंगा इसमें। और आ, उसका जो लॉन्ग फॉर्म है, लॉन्ग कट है, जो हमारे जो बच्चे लोग अगली सॉरी दूसरी किसी यूनिवर्सिटीज़ में है जिन्हें लॉन्ग टाइप यानी डिस्क्रिप्टिव टाइप आंसर राइटिंग चाहिए होगी, यानी नोट्स चाहिए होंगे, तो उन्हें कमेंट करना पड़ेगा, तो ही मैं उनको प्रोवाइड करा पाऊँगा। और प्लीज़ कई लोग व्हाट्सएप नंबर के लिए बोलते रहते हैं, I don't have any WhatsApp number. आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन करके मुझसे वहाँ पे कन्वर्सेशन कर सकते हैं, वहाँ पे तो प्राइवेटली भी मैसेज कर सकते हैं, कोई दिक्कत तो है नहीं। तो उसके लिए ज़रूरी तो है नहीं कि आपको व्हाट्सएप नंबर ही मिले, आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हो। सिंपली आप ज्वाइन कर लो और मुझे एडमिन होऊंगा मैं वहाँ पे, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू ऐसा बड़ा नहीं है, आप आराम से मैसेज कर सकते हैं, परेशान ना हो। कोई भी आपकी प्रॉब्लम है आप मुझे उस पर बता सकते हैं प्राइवेटली, ठीक है। तो चलिए forward difference operator का काम करते हैं। सिंपल सी बात है, forward difference operator मैंने ये बताया था, डिफरेंस को यहाँ पे हम लोगों ने एक ऑपरेटर डेल, ऐसे इसको बोलते हैं डेल ऑपरेटर, एक तरीके से बोल सकते हैं, डेल का यूज़ करना होता है इसमें। कोई भी फंक्शन हमारे पास है बच्चों एफ एक्स लेट से, उसके आगे मैंने डेल ऑपरेटर लगाया, तो डेल ऑपरेटर क्या करता है, उस आ, उसके जस्ट एक आगे स्टेप साइड्स ऐड करके, जैसे एक्स है तो एक्स में एक ऐड करके और वापस से एफ एक्स को उसमें डिफर कर देता है वो। डिफर मतलब डिफरेंस ले लेता है। Where h is the step size. आपको यहाँ पे जितने भी टर्म्स, जितने भी you know जो अपने नोटेशंस हैं वो जो दिखेंगे वो लास्ट वीडियो में बताए गए होंगे, तो प्लीज़ पूरी वीडियो को स्टार्टिंग से देखना शुरू करिएगा। लाइक्स आप लोग बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, है ना। तो पिछली बार की तरह ही मुझे लगता है कि उतना ध्यान जो मतलब अब जो मैंने बताया था कि ध्यान दिया जाएगा वीडियो पे, आप लोग चा, नहीं चाह रहे हैं कि ध्यान दिया जाए। एम आई जैसे बाकी यूट्यूब वाले पढ़ा रहे हैं वैसे मैं भी पढ़ा लूँ। आप लोग लाइक बिल्कुल नहीं करते। मैंने बताया कि बच्चों आपको, आपने देखा भी है लास्ट के सेमेस्टर्स में कि हम लोग मेहनत कर रहे हैं आप पर, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। तो जैसे ही आप वीडियो स्टार्ट करते हो तो यू जस्ट you know आप प्रेस कर सकते हो तुरंत के तुरंत लाइक बटन। एक लाइक कर दोगे तो क्या बिगड़ जाएगा यार, एक कमेंट कर दो प्यारा सा अच्छा सा मेरे मेहनत के ऊपर, अच्छा लगे तो लाइक तो कर ही दो कम से कम, जैसे कि हमारी वीडियो और लोगों तक जाए, मोटिवेशन मिलेगा तो वीडियो हमारी बनाए, हमें बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा और आप तक पहुंचेगी फिर। और नहीं मोटिवेशन मिलेगा तो फिर आप समझ ही रहे हो, आपको मोटिवेशन नहीं मिलता तो आप क्या किसी चीज़ को करना चाहते हो, एकदम नीरस होके करोगे बिना मन का, तो वैसे तो मज़ा भी नहीं आएगी। मैं बेमन का पढ़ाऊँगा तो आपको समझ में ही नहीं आएगा, या तो मैं पढ़ाऊँगा ही नहीं। तो कद्र कीजिए चीज़ों की। मैंने इस बार तो आपको ये भी कहा हुआ है कि सारी जो वीडियोज़ हैं, चाहे वो mcq हैं, चाहे वो थ्योरेटिकल डिस्क्रिप्टिव हैं, वो सब आपको फ्री में पूरी प्रोवाइडेड करूँगा, पूरी जितनी भी थी, कोई कॉस्ट वॉस्ट नहीं जो पिछले सेमेस्टर के लिए रखी गई थी, ठीक है। लेकिन जो नोट्स वाले बच्चे हैं, जो डिस्क्रिप्टिव वाले दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के हैं, वो नोट्स के लिए कह सकते हैं मुझे, तो नोट्स का कुछ जो भी होगा, जो रिटर्न में जो भी होगा उसकी बात अलग है, ठीक है। तो चलिए, और नोट्स का भी अगर जो भी होगा वो बताया जाएगा। फ़िलहाल आप लोग कमेंट करेंगे, कुछ लोगों ने बोला भी है नोट्स के लिए। फ़िलहाल जब वो कुछ एक नंबर ऑफ़ स्टूडेंट हो जाएंगे तो ज़रूर बताया जाएगा कि नोट्स का क्या है। फ़िलहाल देखिए, इसमें यहाँ पे बाद वाली वैल्यू से पहले वाली वैल्यू को सब्ट्रैक्ट किया गया, इस वजह से forward difference कहते हैं, ठीक है। मोर ओवर एक चीज़ और जान लीजिए कि ये जो आपके सामने एक बार डिफरेंस किया गया बच्चों, इसे बोलते हैं, ये जो एक बार डिफरेंशिए डिफरेंशिएशन किया है ना, मतलब एक डिफर डिफर किया गया है, इसे फर्स्ट forward difference बोलते हैं। फर्स्ट forward difference ये फर्स्ट वाला है, ठीक है, ठीक है ना। किसी एक पॉइंट पर x is equal to some point पे होगा। अब अगर हम यहाँ से एक छोटी सी बात कहें कि ज़रा अगर मैं बोलूँ आपसे कि भाई आप कर लो, अगर मेरे पास एफ एक्स कोई कांस्टेंट है, f x is equal to c है, तो आपको पता है डिफ्रेंशिएशन होता है जो होता है कांस्टेंट का वो हमेशा ज़ीरो होता है। आप यहाँ पे भी कह सकते हो, या जरा ये देखो आप क्या करोगे भाई, यही तो लिखोगे f x plus h minus f x, ये तो करोगे। और अगर ये कांस्टेंट है, अगर ये कांस्टेंट है तो चाहे आप थोड़ा सा आगे बढ़ोगे तो भी इसकी वैल्यू सी रहेगी, पीछे बढ़ोगे तो भी सी वैल्यू रहेगी, यानी कुल मिलाकर इसका जो हमारा फॉरवर्ड डिफरेंशिएशन होगा जीरो होगा। देखिए जो कांस्टेंट नंबर होता है बच्चों वो उसका फॉरवर्ड, बैकवर्ड या सेंट्रल तीनों की तीनों कांस्टेंट के केस में ज़ीरो ही होते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर, ठीक है। चलिए इसी फॉरवर्ड जो डिफरेंस है उसी कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ते हैं, ठीक है। जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं आपके आगे की इम्पोर्टेंस में। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इससे या तो डिराइव हो जाती हैं या तो डायरेक्टली पूछ ली जाती हैं, और दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो पहला जो इम्पोर्टेंस है वो इसमें भी लीनियरिटी प्रॉपर्टी फॉलो करता है, है ना। लीनियरिटी प्रॉपर्टी कैसे, जैसे मैंने डेल लिखा मैंने, ठीक, और जैसे shift operator में बताया था, आपको पता होना चाहिए लीनियरिटी प्रॉपर्टी मतलब आपने होमोमॉर्फिज्म भी में भी पढ़ा रखा है, आपने लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में भी पढ़ा रखा है, यानी लीनियरिटी प्रॉपर्टी का मतलब ये तीनों में ही एक ही बात होती है। सी टू और एफ टू एक्स मान लीजिए हम इसमें ऑपरेट कर रहे हैं, या एफ और जी भी लिख सकते हैं, तो डेल क्या होगा, सी वन बाहर डेल लग जाएगा एफ वन एक्स पे, और सी टू बाहर और डेल लग जाएगा एफ टू एक्स पे, ठीक है। और ये तो हो गई लीनियरिटी प्रॉपर्टी, इस नाम तो याद रखना ही है आपको, ठीक है। और अगला पॉइंट अगर देखें तो अगला पॉइंट क्या होना चाहिए, सिंपल सा ही है। देखिए <clears throat> वैसे बताया हुआ लग रहा है, अरे वही चीज़ है, हालांकि जितने भी प्रॉपर्टीज़ है इसमें अगर एक सिंगल एक एलिमेंट की बात करें, एक सिंगल टर्म की बात करें तो, तो भी वही बात पड़ती है, ठीक है। अच्छा थर्ड पॉइंट देखते हैं। अब देखिए थर्ड पॉइंट में हम लोग को इसकी पावर्स के बारे में बात करनी है, पॉइंट इसी पॉइंट में बात कर लेते हैं। अगर हम कहें कि भाई देखिए जब हमने डेल किया एक बारी तो उसको फर्स्ट डिफरेंस बोलते हैं, अगर डेल पावर टू कर दें तो उसको क्या बोलेंगे, हम्म पावर टू कर दिया, यानी पावर टू का मतलब क्या होता है, दो बार डेल ऑपरेट करना। तो भाई एक साथ दो डेल तो ऑपरेट हो नहीं जाते, एक एक करके ही ऑपरेट होता है। तो आप सोचिए अब एक बार डेल को क्या लिख सकते हैं, f of x plus h minus f x, ठीक है। अब ये डेल दोनों में अप्लाई हो जाएगा, मतलब क्या होगा भाई, del of f of plus x plus h और minus del of f of x, ठीक है। अब x प्लस एच में आप ऑपरेट कर रहे हो बच्चों, तो वो क्या होगा भाई, डेल तो अपना वही काम करेगा, एक एक्स्ट्रा बढ़ा करके पीछे से उसे सब्ट्रैक्ट कर देगा। तो इसकी नेक्स्ट जो लाइन होगी वो चलिए मैं आगे लिख देता हूँ। तो डेल टू डेल टू यानी सेकंड, तो देखिए अब ये आपने क्या किया, यही दो, इसको क्या बोलेंगे, सेकंड डिफरेंस है। तो अभी पीछे क्या चल रहा था, del of f of plus s, दो उसको आप ऐड करोगे f of x plus two h minus f of x plus h, ये तो हो जाएगा भाई। और जो आपने एक माइनस में लिख रखा है वो भी यहाँ लिख देते हैं। देखिए f of x plus h, अच्छा थोड़ी राइटिंग मेरी बड़ी अच्छी है, नज़र ना लगे किसी की, मतलब बहुत गंदी राइटिंग है यार। देखो अभी क्या हो रहा है, कुछ ऐड वेड हो रहा है क्या? हाँ, f of x plus two h, इतनी ठंड पड़ रही है, हाथ पैर जाम हो जा रहे हैं। यंग एज में ये हाल है तो बुढ़ापे में क्या होगा? आप लोग का भी जाम होता है क्या? <laughs> आप लोग का भी बुढ़ापा करीब है, क्या करें। देखिए ये कुछ दिखा आपको, एक थोड़ा सा ट्रेंड दिखेगा आपको, इसकी वैल्यू ये आ रही है, इसको क्या बोलते हैं बच्चों, सेकंड डिफरेंस बोलते हैं। What what these are called, second difference, second difference, second forward difference बोल सकते हो, ठीक है, आप समझ रहे होगे। सेकंड forward difference तीन बार करोगे ट्रिपल आ जाएगा। अच्छा तीन बार, तीन बार करेंगे तो उसमें ट्रेंड क्या फॉलो होगा, देखिए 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 सिमिलरली अगर मैं बात करूं, सिमिलरली वाला कॉन्सेप्ट लग गया, अगर तीन बार ही हम अप्लाई करें, थर्ड डिफरेंस लगाएं तो वो किसके इक्वल होना चाहिए। देखिए थर्ड, देखिए सेकंड था तो टू आया, थर्ड है तो थर्ड में क्या आएगा, सिंपल सिंपल सी बात है, थ्री आएगा, x प्लस थ्री एच तो आना ही है। फिर उसके बाद देखिए डबल हो रहा है, है ना, डबल हो रहा है तो यहाँ पे ट्रिपल होगा, और एक ही भाई टू से वन हुआ, यहाँ पे क्या होगा, टू से वन नहीं, यहाँ से थ्री से थ्री से यहाँ पे टू चला जाएगा, एक्स प्लस टू एच, है ना। अरे एक और, और बहुत ही अच्छी सी बात बताएं आपको, देखो यहाँ पे है प्लस, यहाँ आया माइनस, यहाँ आया प्लस, देखिए अल्टरनेट चल रहा है काम, अल्टरनेट काम चल रहा है। तो अब देखिए यहाँ, यहाँ लगा प्लस, यहाँ लगा माइनस, अब अगला जो आएगा वो क्या आएगा, प्लस में आएगा ना, तो प्लस में आया और एक और कम कर दीजिए थ्री, मतलब थ्री तो चलेगा ही, और इसका जो एफ है फंक्शन है उसमें एक और कम कर दीजिए फंक्शन के अंदर x प्लस एच कर दीजिए, और फिर एक माइनस लगा दीजिए एफ ऑफ एक्स। यही ट्रेंड ये फॉलो करेगा। तीन तक तो समझ में आ गई बात। अब इसी को हम एन तक लेके जाएं तो इसी को आगे बढ़ा करके एन तक लेके जाएं बच्चों तो क्या होगा, देखिए for the nth forward difference Nth forward difference के लिए अगर बात की जाए तो क्या होना चाहिए, आपने डेल पे लगाया एन और लिखा एफ एक्स, फॉरवर्ड चल रहे हो ना भाई, तो ठीक है कर लो। तो सबसे पहले क्या आएगा, प्लस में, इसका कॉफिशिएंट क्या है यहाँ पे, प्लस है, सॉरी कॉफिशिएंट कह रहा हूँ, साइन क्या है इसका, प्लस है, तो ये x प्लस एन एच तो होगा ही होगा। फिर उसके बाद तुरंत माइनस साइन आएगा, ठीक, माइनस आएगा ना। अब आपको एक बात बताते हैं, देखिए जो कॉफिशिएंट बन रहे हैं बच्चों वो इसके हिसाब से बन रहे हैं, बताता हूँ। देखिए मैं बताता हूँ आपको, क्या हम इसको थोड़ा देखिएगा, क्या हम यहाँ पर यहाँ इसको टू सी वन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। क्या हम इसको टू सी ज़ीरो लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। क्या हम इसको थ्री सी वन, इसको थ्री सी टू और इसको थ्री सी ज़ीरो लिख सकते हैं, यहाँ पे वन है ना तो थ्री सी ज़ीरो लिख सकते हैं। बिल्कुल आप सी को याद करिए, सी की वैल्यू क्या होती है, जो एन सी आर यूज़ करते थे हम लोग, वो चीज़ यहाँ पे कैसे यूज़ करें, तो देखिए आपको बताते हैं। यहाँ पे कर दीजिए एन सी वन, क्योंकि एक एन आएगा ज़रूर, एन सी वन और फंक्शन के अंदर एक कम आपको करते जाना है, आपको पता है, x plus N minus one. अब देखिए यहाँ पे या तो एक बिग ब्रैकेट लगा के यहाँ पे एक स्मॉल ब्रैकेट लगा दीजिए, या फिर और भी अच्छा आपको बार ब्रैकेट यूज़ करना आता होगा, यहाँ पे इस तरीके से लगा दीजिए। अच्छा ये माइनस हो गया, फिर प्लस लगाइए, एन सी टू, एक एक कम होता जाएगा बच्चों, f of x plus n minus two of h चलेगा, दौड़ना चाहिए। फिर ऐसे ये आगे बढ़ता जाएगा और एक समय ऐसा आएगा कि हम लोग माइनस वन पावर एन लिखेंगे, क्योंकि आपको पता है अल्टरनेट पॉजिटिव नेगेटिव चल रहा है, तो ऑटोमेटिक माइनस वन पावर जो एन होगा वो एडजस्टेड हो जाएगा, अगर इवन है तो पॉजिटिव हो जाएगा, ऑड है तो नेगेटिव हो जाएगा। और एट लास्ट आपको पता है एफ एक्स तो आने ही वाला है, गेट it. यहाँ पर इन सबके नाम क्या है, second third nth forward differences हैं, जिनमें डेल की पावर एन when जो भी चल रहा है, ठीक है। इतनी बात तो क्लियर है भाई, है ना। अब देखिए इसी में एक नोटेशन और देख लीजिए, एक छोटा सा नोटेशन और यहाँ पे बना देता हूँ। ये आपका एनथ ऑर्डर डिफरेंशियल बन गया, एनथ ऑर्डर forward difference बन गया। नोटेशन एक छोटा सा देख लीजिए। अगर मैं आपसे कहूँ कि भाई थोड़ी देर के लिए एक्स नॉट पे एक्स की वैल्यू अगर हम एक्स नॉट बोले बच्चों, तो ऐसे में आप जो आ, जो y लिखते हो, y is equal to f x लिखते हो ना, तो y जो होगा, जिसे हम बताते हैं यहाँ पे लिख करके एक second, y is equal to f x समझते हो आप, ठीक है। और वही चीज़ जब यहाँ पे देखोगे तो why not में बदल जाएगा और ये एफ एक्स नॉट पे बदल जाएगा, इजंट it. अगर x is equal to x one की बात करें तो X is equal to x one की बात करें तो यहाँ पे आप कह सकते हो हमें वाई वन मिलेगा and this will give you f x one, मतलब बात वही है, है कि नहीं? आ रही बात समझ में? अच्छा, अब यहीं पे थोड़े और छोटे छोटे नोटेशंस मैं सारे बता देता हूँ आपको। देखिए एक और नोटेशन ये, अगर मैं कहूँ डेल ऑफ why not, तो इसका क्या मतलब होना चाहिए भाई? डेल लग रहा है तो एक आगे बढ़ जाएगा और पीछे वाले से सब्ट्रैक्शन हो जाएगा, ठीक। डेल ऑफ वाई वन लिखना है तो क्या लिख देंगे, एक आगे बढ़ा दीजिए, उसमें से जस्ट पीछे वाला माइनस कर दीजिए। आ रही बात समझ में? डेल अगर ऐसे ही हम डेल ऑफ वाई एन निकालना चाहें तो आप लिखोगे एक अधिक और उसमें से वही वाला डिफरेंस। आ रही बात समझ में? कोई दिक्कत, तकलीफ, दुख, चिंता, फिक्र कुछ नहीं, क्योंकि मैं हूँ मैथमेटिक्स के लिए, तो ये सारी चिंताएं दूर हो जाएंगी। Don't you worry about that. आई बात समझ में? क्लियर है बात? हाँ भैया, कुछ और देख लेते हैं। इन्हीं सब का अगर सेकंड डेल देखा जाए बच्चों, अगर मैं कहूँ आप भैया ये लगाओ second del of y naught, second del of y naught, तो second del of y naught से अच्छा है पहले first del of y naught निकाल लो, फिर उसके बाद सेकंड भी डेल कर लेना। तो first del of y naught क्या है, एक अधिक माइनस उतना ही, और फिर इसमें भी डेल लगाओगे तो क्या लिखोगे भाई, del of y one minus del of y naught. ये वही चल रहा है जो पहले बताया। तो ये क्या कहेगा, ये कहेगा एक अधिक और पहले वाला, है कि नहीं? और ये क्या कहेगा, एक अधिक और पहले वाला। ये क्या आएगा भाई, आ तो जाएगा वाई टू, ठीक है, माइनस टू वाई वन आ जाएगा और प्लस का why not. तो ये बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा है, बिल्कुल कैसा, ध्यान से देखिए आपको दिखाता हूँ, ऐसा पहले जैसा, निखार पहले जैसा, देखिए ये आया ना, इसी के जैसा तो है। आप वहाँ पे जो y के साथ जो टू लिखा हुआ उसको टू एच समझिए, एक तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन समझिए उसका, तो वही सेम चीज़ लिखा हुआ है, है ना। बस ये खाली एक नोटेशन के लिए मैंने आपको बताया। तो इसका जो एनथ वाला आंसर आया बच्चों, ये वाला बिल्कुल वैसा ही आप डेल ऑफ एन पे भी कर सकते हो। आ रही बात समझ में? ठीक है ना। सिंपल वाई में अगर लगाओगे तो ये इसमें बदलता चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है ना? ठीक है, बोला करो भाई, लेकिन आप लोग बोलोगे भी कैसे, सुनाई ही नहीं देगा। ऐसे ही अगर आपसे कहा जाए भाई चलो del square of y one बता दो, तो आप देखिए आप इसे ऐसे भी लिख सकते थे भाई, सीधे ये वाली लाइन लिख सकते हैं क्या आप, ये वाली लाइन, हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। सोच के बताइए भाई, एक डेल अंदर चला गया, एक डेल बाहर रखते हैं, एक डेल जैसे अंदर जाएगा तो उसको वाई टू और माइनस वाई वन बना देगा, चलेगा। अच्छा चलिए अब ये डेल की पावर बढ़ाते हैं, ठीक है, डेल की पावर बढ़ाते हैं, यहाँ चलो वाई वन ही लिख लेते हैं, चलेगा।
तो दो डेल बाहर रहेगा, एक डेल अंदर चला जाएगा, एक डेल बदल जाएगा इसमें और दो डेल बाहर आ जाएंगे। तो यानी ये नोटेशन का यूज़ आपको आ चुका है अभी, क्लियर है ना बात ये सारी, ठीक है। अब एक देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है जो कि mcq में पूछी जा सकती है, आगे देखते हैं, बताते हैं उनको। देखिए अगर मैं जो हमारी वैल्यूज़ हैं उस पर सिंगल अगर, जैसे वैल्यूज़ कौन सी बात कर रहा हूँ, why not, Y one, सब पे अगर डेल, सिंगल डेल यानी फर्स्ट डिफरेंस लगा करके और मैं आगे बढ़ाऊँ कहाँ तक, एन तक, एन माइनस वन तक, क्योंकि एन माइनस वन खुद ब खुद एन तक पहुँचा देगा। तो अगर इसको सॉल्व करें बच्चों तो थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा आप, ठीक है, ध्यान से देखिए। आपने इसको क्या किया, ऐड करना है तो एक तरीके से वैल्यू तो रखनी पड़ेगी, एक आगे उसमें से पीछे वाले का डिफरेंस, इसमें भी एक आगे उसमें से पीछे वाले का डिफरेंस, इसमें भी तीसरे वाले में भी एक आगे उसमें पीछे वाले का डिफरेंस, ऐसे करते करते ये चीज़ कहाँ तक चलेगा, एक आगे और पीछे वाले का डिफरेंस, एक आगे यानी एन और पीछे वाले का डिफरेंस यानी वाई एन माइनस वन। थोड़ा सोच के देखिए, क्या कुछ कैंसिल वैंसिल हो रहा है, कुछ हो रहा है क्या ऐसा कैंसिल टाइप? अगर आप देख पा रहे हो तो वाई वन जो है इधर वाई वन से एकदम उड़ रहा है, वाई टू जो है वो वाई टू से उड़ रहा है। आप समझ पा रहे हैं बात को? यानी ये पहले वाला दूसरे के दूसरे वाले से पक्का कैंसिल हो गया होगा। आप देख पा रहे होंगे पहले कौन उड़ रहा है, पहले उड़ रहा है बाद वाला, तो जाहिर सी बात है ये वाला उड़ जाएगा। लेकिन इसको उड़ाने के लिए, इस वाले को उड़ाने के लिए हमें आगे देखना पड़ेगा, जो कि आगे कोई एलिमेंट ही नहीं है। ये बात मेरी समझ में आ रही है? समझ में आ रही बात, है ना? किसी को भी देखिए, मैं फिर से दिखा देता हूँ, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। सबसे पहले उड़ कौन रहा है, उड़ इन द सेंस कट कौन रहा है, बर्बाद कौन हो रहा है, पहले का पहले वाला और दूसरे का दूसरे वाला, मिडिल के दोनों भी शांत बैठे हैं। फिर देखिए ये तो छूट गया, अब इसके जैसा तो पीछे मिलना चाहिए था जो कि है नहीं, है ना। अच्छा, फिर वाई टू इसका पहले वाला उसका दूसरे वाला कैंसिल हो रहा है, ऐसे वाई थ्री भी कैंसिल हो जाएगा, हालांकि मैंने लिखा नहीं है यहाँ पे, कैंसिल तो हो ही जाएगा, ठीक। अच्छा, फिर ऐसा समय आएगा कि इसका दूसरा वाला उड़ जाएगा और इसके जस्ट पिछला वाला जो भी टर्म रहा होगा वो इसको उड़ा देगा। अब आपको अगर इसको उड़ाना है तो आगे देखना पड़ेगा, जो कि हमें आगे जाना ही नहीं है, तो ये बचा रहेगा। दो चीज़ें इसमें बची रह जाएंगी, कौन कौन सी देख के बताइए। पहला बचेगा वाई एन और फिर बचेगा why not, ये दोनों बच जाएंगे। तो आप ये देख पा रहे हैं कि सिंगल जो डेल ऑपरेटर सबका सम कर रहे हो आप, तो लास्ट वाला माइनस इनिशियल वाला आ रहा है। ये बात क्लियर है? हम्म, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं। तो ठीक इसी प्रकार अगर मैं ऐसा करता del two of Y naught Del two of y one del two of y two plus dot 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 del two of y n minus one. तो इसकी वैल्यू क्या आनी चाहिए? अगर एक डेल मैं बाहर लेके चलूँ, दिमाग में है कि एक डेल बाहर है, ठीक, तो इसी पे ही एक डेल लगा होगा ना, कुछ सोच लो आप भाई, इन सब पे एक डेल लगा दूँ तो यही चीज़ तो आ जाएगी, सोच लो आप, है कि नहीं? तो क्या हो जाना चाहिए, इसी में देख लीजिए, तो डेल ऑफ, जब इसमें एक डेल लग, लग चुका है, मतलब एक डेल और लगा दूँ उसमें, है कि नहीं? तो यहाँ पे होता क्या है, जितना यहाँ लिखा होगा उससे एक कम कर दीजिए, मतलब तो हो ये जाएगा वाई एन माइनस वन, और बाकी ये why not वाला तो वही रहेगा। आप इसको करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। देखिए कैसे करेंगे भाई, दोबारा डेल लगा रहे हो तो यहाँ पे डेल, यहाँ पे डेल, यहाँ पे डेल, यहाँ पे डेल, सब सॉल्व होगा। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे ये वाले में वाई एन माइनस टू और वाई एन माइनस वन रहेगा, तो एन माइनस टू जो होगा वो पीछे से कट जाएगा, लेकिन एन माइनस वन बच जाएगा। तो इसमें लास्ट में हमारा एन माइनस वन बचेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे एन माइनस वन लिखा हुआ है, और why not तो शुरुआत में है ही, ये तो बचेगा ही सब केस में, सारे केसेस में बचेगा, ठीक। तो अगर इसी चीज़ को हम जनरलाइज करें, डेल पावर थ्री निकालें, डेल पावर फोर निकालें, डेल पावर फाइव निकालें, डेल पावर एन निकालें, तो ये कैसा बनेगा जा करके। तो अगर हम कहें डेल, अगर ले लें हम सम के पावर, के बार ले लेते हैं, अगर के बार ले लें, ठीक है, और सब में लगा दें y naught del k of y one del k of y two, आगे बढ़ते चले जाएं, और del k of y n minus one. तो इसकी जो वैल्यू आएगी बिल्कुल रिलेट करेंगे अगर आप उन, उसी वैल्यू से, तो क्या आनी चाहिए देखिए, एक कम, क्योंकि एक तो अंदर चला गया होगा, ठीक। और आपको याद है कि जो यहाँ बताया गया था एन माइनस वन, ये इससे वाले से एक कम हुआ क्योंकि पावर टू था, है ना। तो एक तरीके से देखा जाए तो एन तो पूरे टर्म्स थे यहाँ पे, अगर आप रिलेट करें एन तो पूरे टर्म्स थे, ठीक, यहाँ पे लिखा हुआ है, उसमें से हमने क्या कम किया, ये जो पावर चढ़ाई थी ये कम की और एक जोड़ दिया, तो देखिए कितना बन गया एन माइनस वन, वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, और ये नॉट वाला तो चलेगा ही। तो यही हमारा एक तरीके से जनरलाइज जो फॉर्मूला बनेगा इसका, इसके एडिशन का, तो वो ये बनेगा बच्चों, वाई जो है del of k minus one हो गया और एन के साथ माइनस के और प्लस वन बन जाएगा। मतलब वही चीज़ जो यहाँ लिखी है वही चीज़ यहाँ पे सब्ट्रैक्शन में लिख दी गई है एन के साथ, क्योंकि n minus k minus one करेंगे तो एन के प्लस वन हो जाएगा, ठीक। और minus del of k minus one और why not तो why not रहेगा ही, जैसा कि हमेशा से रहेगा ये, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलेगी बात? हम्म ठीक है ना। देखिए एक चीज़ और देखिए, ये तो क्लियर है बात। इसके बाद एक छोटा सा पॉइंट है, बहुत ही सिंपल सा। अगर हमने मान लीजिए सिग्मा एक ऑपरेटर ले लिया है, सिग्मा तो मतलब होता है सम, और वही सम हम लोग निकालना है यहाँ पर। सिग्मा हमने बना लिया लेट से सिग्मा, ठीक, और यहाँ पे हम लिख रहे हैं एफ के। तो वैसे एफ के जो लिखा होता है बच्चों आपको पता होना चाहिए, वो वही चीज़ है जो बार बार हम लोग लिख रहे हैं। जैसे लिखा है हमने मान लो एफ ऑफ एक्स फोर, इसी को एफ फोर भी लिख लिया गया, और एक्स फोर का मतलब क्या होता है, X naught plus four H, ठीक है, वही स्टेप साइज ऐड हो जाता है, ठीक है। बच्चों थोड़ी आवाज़ हो रही होगी, बाहर मैं महल बनवा रहा हूँ ना, ताजमहल के बाद मेरा ही महल दिखाई देगा, इसलिए थोड़ी आवाज़ हो रही है, चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। और इसमें अगर हम डेल पावर टू ऑपरेट करें, के की वैल्यू स्टार्ट कर रहे हैं अगर लेट से टू से, ठीक, और कहाँ तक, एक कम तक, तो इसकी वैल्यू जो आएगी वो एक, मान लो एफ तो अंदर चला गया तो वो इसको पहुंचा तो देगा। हालांकि सुनिए मेरी बात ध्यान सुनिएगा, इसको याद रखने का तरीका जो है, एक जो डेल है वो अंदर चला गया, एक डेल बाहर रह जाएगा कि भाई दो डेल है ना, एक डेल अंदर गया, अच्छा ठीक है, अगर एक डेल अंदर चला गया है तो आप आपका जो के है उसकी वैल्यू मैक्सिमम एन माइनस वन तक जा सकती है। देखिए एन माइनस वन से एक ज़्यादा लिया जाता है ना, तो वो एन पहुंचा देगी, ठीक। फिर आ गया माइनस अपना, एक सेकेंड, फिर आ जाएगा अपना माइनस और फिर डेल ऑफ एफ नॉट आ जाएगा, ठीक है। अब आइए इसके फॉरवर्ड डेल ऑपरेशन के हम लोग कुछ बेसिक रूल जान लेते हैं जो हम लोगों ने पहले भी सीखे हुए हैं, हालांकि पहले भी जानते हैं पहले से, लेकिन देख लीजिए। देखिए नोट में डाल लीजिए इसको, बहुत महंगा नोट है, पाँच सौ से भी महंगा। देखिए अगर इसको हम दो फंक्शन के प्रोडक्ट में इस्तेमाल करें, जैसे हमने कहा भाई डेल ऑपरेटर लगाना है अपने को, और दो फंक्शन है अपने पास एफ एक्स और जी एक्स, या एफ वन एफ टू भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कैसे वर्क करेगा, जैसे आपने डिफ्रेंशिएशन को यूज़ में लाया था वैसे ये भी आएगा। एक को छोड़ा दूसरे का किया, ठीक, और दूसरे को छोड़ा पहले का किया। तो यहाँ पे जरा थोड़ा ध्यान से सुनेगा ये किस तरीके से ऑपरेट होता है, तो सुनेगा मेरी बात को। जिसको आप छोड़ रहे होते हो बच्चों, उस वो ऑटोमेटिक ऐड हो जाता है उसमें एच, ठीक, और दूसरे वाले में तो ऑपरेट हो ही रहा है ये प्लस, अब ऐसे जी एक्स को छोड़ोगे, है ना, जी एक्स को तो छोड़ रही है ऐसे ही, जैसे पहले एच, एच को छोड़ा, एच में एफ को छोड़ा, उसमें तो एच जुड़ेगा लेकिन बाद वाले में नहीं जुड़ता। मेरी बात समझिएगा। जी एक्स हो गया और अपना del of f of x हो गया। अच्छा, ये बात आप थोड़ा समझ पाए होंगे कि नहीं समझ पाए होंगे। इसका प्रूफ रिक्वायर्ड तो नहीं है, कोशिश रहेगी करवा, चलिए करवा ही देते हैं, लेकिन फिर भी देख लीजिए क्योंकि हम लोग को उनको भी लेके चलना है ना, थ्योरी वाले बच्चों को भी। ये पहले आप जिसको भी फर्स्ट सेकंड मान रहे हो, हालांकि आप सोच रहे हो सर इसको फर्स्ट इसको सेकंड मान ले तो वो भी ठीक है, जिसको भी पहले छोड़ रहे होगे उसमें एच ऐड होगा, बाकी किसी में एच ऐड नहीं होगा, बाकी तो डिफ्रेंशिएशन जैसा ही वर्क करेगा। आप इसको ऐसे भी लिख सकते थे, कैसे मैं बता देता हूँ। देखिए आप ऐसे भी इसको लिख सकते हो। अब, अब जैसा दिमाग में चल रहा होगा कि सर जी एक्स को पहला मान लें तो बिल्कुल सही है, तो जी में आप ऐड कर दीजिए, एफ को ऐसे ही रहने दीजिए, प्लस लगाइए, फिर तो भैया एफ को छोड़ना ही पड़ेगा, लेकिन जो पहले छोड़ा जाएगा उसी में ही आपका ऐड होगा एच। इसका प्रूफ देख लेते हैं। देखिए प्रूफ कुछ नहीं भाई, ये प्रोडक्ट है ना, चलो लिखो भैया f x times g x, और ये हमें मल्टीप्लिकेशन पे ऑपरेट करना है। तो आपको पता है ये पूरा एक फंक्शन है। डेल ऑपरेटर वर्क कैसे करता है? डेल ऑपरेटर सिर्फ इतना से कहता है जो एक्स है हमारा, जहाँ जहाँ एक्स है हमारा उसमें पहले एक बढ़ा दीजिए, मतलब एक एच ऐड कर दीजिए, और उसी फंक्शन में वापस से उसी को आप सब्ट्रैक्ट भी कर दीजिए, f x into g x. चलेगा बात, ये तो बात क्लियर है। आगे बढ़ाते हैं इसको, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिए, यहाँ पे एक चीज़ हम ऐड और सब्ट्रैक्ट करने जा रहे हैं, एफ एक्स प्लस एच और जी एक्स। देखिए एक बात बताऊँ आपको, जब भी इस तरीके की कोई भी हम लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में भी सीखी है, बी एस सी के भी सेमेस्टर में है, जब हम लोग ये प्रूव कर रहे होते थे कि कॉन्टीन्यूटी से डिफरेंशिएबिलिटी होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन डिफरेंशिएबिलिटी अगर है तो कॉन्टीन्यूटी ज़रूर होगी। तो वहाँ पे कुछ ऐड और सब्ट्रैक्ट करते थे, और ऐड और सब्ट्रैक्ट जो करते थे दोनों फंक्शन को ही लेकर के, कुछ उन्हीं से अप्रोच लेकर के करते थे। तो आपका मन है जी एक्स प्लस एच और एफ एक्स का मल्टीप्लाई करके ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दो, या फिर एफ एक्स प्लस एच और जी एक्स, केवल जी एक्स, अगर इसको पूरा ले रहे हो उसको थोड़ा लो, ठीक है, तो उसको ऐड और सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो हम एक काम करते हैं, हम x f x plus h into g x add करते हैं और सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, जैसे लिखा था हमारा क्या भाई, डेल तो लिखा ही था, उसको बार बार नहीं लिखेंगे। हमने क्या किया, पहले तो एफ एक्स प्लस एच और जी एक्स प्लस एच को मैंने लिखा, ठीक है भाई। उसमें क्या किया, सब्ट्रैक्शन वाला पहले लिख लिया, एफ एक्स प्लस एच और इंटू जी एक्स। देखिए कॉन्सेप्ट इसलिए बता रहा हूँ, आप लोग जिनका केवल mcq भी आता है वो भी इसे ज़रूर देखें, क्योंकि क्वेश्चन तो आ ही रहे हैं, आप समझ रहे हो ना, कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। और इसके बाद जो हम ऐड कर रहे हैं वो आगे वाले में ऐड कर देते हैं, क्योंकि आगे वाला सब्ट्रैक्शन में दिया ही हुआ है।
ठीक है, subtraction f x g x, कुछ कॉमन शॉमन आ रहा है, हाँ पहले वाले टर्म में एफ एक्स प्लस एच आ रहा है कॉमन, पहले भी मैं देखिए तो ये क्लियर है, कॉमन भी आ गया भैया, कि दोनों जी में है भी। अब दो बाकी का जो लास्ट के दोनों टर्म है उसमें भी कुछ कॉमन आ रहा है क्या, जी एक्स कॉमन आ रहा है, ठीक है भाई, f x plus h minus f x, हाँ हम्म, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा कलर चेंज करते हैं, कलरफुल वर्ल्ड थोड़ा सा दिखना चाहिए। अब ये जो आप इसको क्या कह सकते हैं, ये तो कुछ डेल टाइप नहीं लग रहा है, हाँ हाँ वही लग रहा है, ठीक है। Del of g of x इसको लिख सकते हैं, हाँ, और इस वाले में जी एक्स तो बाहर आई, इसको del of f of x लिख सकते हैं। अब आप खुद देख लीजिए कि केवल जो आपने डायरेक्ट फॉर्मूला जो बताया था उसमें सिर्फ जो स्टार्टिंग वाले में, पहले वाले में आपने क्या किया है, एच ऐड किया, कहीं और एच ऐड हुआ है नहीं। यही काम आप और भी कर सकते थे कि आपने क्या किया था, आपने इसको ऐड और सब्ट्रैक्ट किया था ना, अगर आप इसकी जगह पे ये करते क्या कि इसके प्लेस पे आप ये ऐड सब ऐड और सब्ट्रैक्ट करते क्या, एफ एक्स को सिंपल रहने देते और जी एक्स को एक्स प्लस एच करते, अगर आप ये ऐड और सब्ट्रैक्ट करते तो आपका आंसर यहाँ पे यहाँ पे जी आ जाता, तो कोई बात तो है नहीं। ये आप डी आई वाई करेंगे खुद से करके मुझे मुझे भेजेंगे टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे ग्रुप बना हुआ है, जो भी नए बच्चे हैं सेकंड फोर्थ सिक्स जो भी सेमेस्टर है वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे। अभी मैं सेपरेट ग्रुप भी हो सकता है एक एक क्रिएट कर दूँ सेकंड और फोर्थ के लिए, क्योंकि जो कन्वर्सेशन का ग्रुप है उसी में एक में ही मिक्सअप हो जाता है, आप लोग पूछते हो ना इधर का उधर हो जाता है, तो सेपरेट उसे कमांड किया जाएगा अलग अलग तरीके से, ठीक है। <clears throat> तो अभी के लिए फ़िलहाल उसी पे मैसेज कर सकते हो, फिर मैं बताऊंगा कि कहाँ पे आपको ऐड होना है कहाँ नहीं होना है, ठीक है। ये हो गया पहला रिजल्ट, याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट रिजल्ट दूसरा, जैसे आप लोग डिफ्रेंशिएशन में बच्चों डिवीज़न वाला करते थे ना, एक फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन जो डिवीज़न में दिया हुआ f x upon g x अगर लेट से दिया हुआ है, और इसका हमें ये फॉरवर्ड डिफ्रेंशिएशन निकालना है, तो यहाँ पे ज़रा ध्यान से देखिएगा, वहाँ पे क्या होता था डिनोमिनेटर का स्क्वायर, लेकिन यहाँ पे डिनोमिनेटर का स्क्वायर नहीं करूँगा, डिनोमिनेटर जी एक्स है ना, तो एक मैं लिख लूँगा जी एक्स और एक लिख लूँगा जी एक्स प्लस एच, ठीक है। और ऊपर में जी एक्स छोड़ा जाएगा, सॉरी जी एक्स को छोड़ा जाएगा, ठीक, और पहले जी एक्स को छोड़ा तो एफ एक्स का डेल माइनस एफ एक्स को छोड़ा जाएगा और जी एक्स का डेल। अब इसका प्रूफ हम आपके हाथ में छोड़ते हैं, देखिए आप कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं। जितने भी लोग थ्योरी वाले हैं जिनके में डिस्क्रिप्टिव आता है वो मुझे ज़रूर करके दिखाएंगे, आ रही बात समझ में? ठीक है। इसके बाद एक छोटी सी थ्योरम है बच्चों, पॉइंट है, मैं पॉइंट की तरफ से बताना चाहूँगा कि अगर if f x is equal to, अगर ये एन डिग्री का कोई पॉलिनोमियल है, ठीक है, एन डिग्री का पॉलिनोमियल, चलिए ऐसे लिखना दे, चलिए ठीक है लिख देता हूँ, बता ही देता हूँ थोड़ा सा। A naught x power n, n degree का है, ठीक है, a one x power n minus one, और ले लीजिए ए टू, ऐसे करके आप लिख सकते हैं ना। तो ऑलमोस्ट क्या होगा, ऐसे a n minus one x और ए एन, मतलब लास्ट के टर्म ऐसे लिखे जाते हैं। अभी तक तो आप लोग को ये सब चीज़ों का ज्ञान हो ही गया होगा, लास्ट सेमेस्टर में आप। अब इसमें अगर मैं कहूँ कि भाई डिफरेंशिएशन करते हैं, ठीक है, डिफरेंशियल ऑपरेटर लगाते हैं एक एक करके। एक बार अगर मैं इसमें डेल ऑपरेटर लगाऊं बच्चों, तो मैं थोड़ा शॉर्ट में बताने की कोशिश करता हूँ इसको, आप कैसे इसको सॉल्व करेंगे समझिएगा मेरी बात को। देखिए पहला डेल लगाएंगे तो ए नॉट आया बाहर, आपने डेल इसमें लगाया एक्स पावर एन में, फिर ऐसे ए वन तो कांस्टेंट डेल लगाया आपने x power n minus one आया इसका डिफ्रेंशिएशन, फिर ऐसे बढ़ते चले गए, फिर a power a n minus one del of x, और आप फिर at last del of constant, ये तो जीरो ही हो जाएगा फिलहाल। ऐसे आगे बढ़ेंगे तो ज़रा ये बताइए क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, इक्वल टू मैं यहाँ लिख देता हूँ ए नॉट तो ठीक है। अब डेल जैसे ऑपरेट होगा एक्स में पहले तो एच ऐड होगा, मतलब एक बढ़ेगा उसकी पावर एन माइनस सेम की पावर एन, तो ये तो इसके केस में हो जाएगा, ठीक। फिर प्लस लगाया आपने, ऐसे दूसरा वाला टर्म लिखेंगे, ऐसे तीसरा वाला टर्म, मैं थोड़ा सा कलर चेंज करके लिखता हूँ। तो ए वन तो ए वन ही लिखा हमने, फिर फिर हमने एक ब्रैकेट लगाया x plus h whole power n minus one. कुत्ते बहुत हैं बच्चों यहाँ पे, कोई बात नहीं है, सबके घर में होने चाहिए। देखिए x power n minus one, ठीक है, ऐसे ही करते करते हम, मैं आगे लिख देता हूँ, ठीक है, प्लस ऐसे डॉट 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 करते हुए ए एन माइनस वन जो होगा वो बाहर आ जाएगा, और जब उसमें डेल लगाएंगे आप x plus h minus x, और लास्ट वाला तो ज़ीरो ही हो जाएगा, यहाँ तो एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए जो आप सॉल्व कर रहे हैं वो आपको कहाँ तक लीड करके लेके जाएगा, मैं थोड़ा थोड़ा डायरेक्ट लिखता हूँ, ठीक है, एक थोड़ी लाइन डायरेक्ट कर देता हूँ, जब इसको आप सॉल्व कर लोगे, ठीक, तो what you will get is, जो ये पहला वाला अप्रॉक्सीमेशन है इसमें से एन बाहर आएगा। भाई डिफरेंस ये आप जो क्लास इलेवेंथ में सीखते थे ना फर्स्ट प्रिंसिपल, ये उसी का यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, आप डायरेक्ट अगर सोचते थोड़ी देर के लिए, मैं डायरेक्ट आपको बताता हूँ, तो ये एक तरह से डिफरेंशिएशन है। पावर कितनी लगी, एन, पावर आगे आगे आती है आपको पता है, और पावर में एक कम हो जाता है। तो यही चीज़ समझते हुए अगर आप आगे बढ़ें तो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, समझिएगा बात को। पहले तो ए नॉट आया आपका, थोड़ी कॉन्स्टेंट था, पावर आगे आई, पावर में से एक कम तो हो ही गया, और साथ ही साथ एच भी बाहर आ जाएगा, ये बात क्लियर है। फिर ए वन वाले की बात करें, ए वन, ठीक, और जो दूसरा कोफिशिएंट है उसके लिए थोड़ा सा समझते हैं। देखिए देखिए ध्यान से देखिएगा, जब दूसरा कोफिशिएंट की बात कर रहे हैं हम लोग तो ये है अपना दूसरा कोफिशिएंट, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे कलर चेंज कर लूँ तो अच्छे से दिखेगा। ये दूसरा कोफिशिएंट है। अच्छा ये जो है वो तो यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने, ये देखिए दूसरा वाला, ठीक ठीक है ना, कट गया थोड़ा सा, पूरा देखिए यहाँ तक है, ठीक है। अब इसको जब आप ओपन करोगे तो पहले तो बाइनोमियल लगाओगे, उसमें N C one, N C two, N C zero सब आएंगे, तो उसकी वजह से जो कांस्टेंट ये है ए ए वन और जो और भी कांस्टेंट आएंगे, कुछ नया कांस्टेंट बना लेंगे, ठीक। नया कांस्टेंट बना लेंगे तो उसको हम कुछ और लिख देते हैं, उस कांस्टेंट को हम लेट से बी वन लिख देते हैं, ठीक है। रुकिए दिखाते हैं, उसको हम यहाँ से ट्रांसफ़र करके लिख देते हैं बी वन, उन सारे कांस्टेंट को मिला करके, ठीक। और भाई आगे जो एन वन आएगा सब इसी में इसी में ही हमारा एडजस्ट हो जाएगा, एन माइनस टू, पावर तो कम होती चली जाएगी। अच्छा ये कम होती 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 चली जाएगी, इतना बचेगा, ठीक है। अच्छा अब एक चीज़ ये समझते हैं, जो बी नॉट, जो B one B two B three वो ऑटोमेटिक एडजस्ट हो चुका है, ठीक। तो अगर थोड़ा ध्यान से देखें आप, तो आपने क्या किया, एक बार सिंगल डेल किया, डेल लग, डेल लगाया सॉरी, तो उससे क्या हो गया, जो डिग्री बनी, degree of polynomial polynomial is n minus one, एक कम हो गई, देखने से पता चल रहा है, देखिए एक कम हो गई, मैक्सिमम डिग्री वही तो बोलते हैं, ठीक है, एक कम हो गई। अगर आप यही चीज़ सिमिलरली सिमिलरली आप और आगे बढ़ते, टू लगाते, थ्री लगाते, फोर लगाते, तो क्या होता। तो देखिए मैं टू लगा के दिखाता हूँ, अगर टू आप लगाते, दो बारी में करते, तो ए नॉट एन तक तो मिला आपको पहले वाले में, इसमें क्या होगा, एक और कम मिल जाएगा, एच पावर वन मिला था, यहाँ पे एच पावर टू मिल जाएगा, x power n minus one मिला था, यहाँ पे x power n minus two मिल जाएगा, और बाकी के जो होंगे वो जैसे वहाँ बी वन बी टू लिखा था, यहाँ पे एडजस्ट हो जाएंगे, सी वन लिख लिया, एक और पावर कम करिए, ऐसे करते करते आप कहाँ तक जाएंगे, यहाँ एन माइनस वन गया, तो अब क्या आएगा, n C n minus two, ठीक है भाई।
ये बात क्लियर है। और यही चीज़ अगर हम लोग पावर एन तक लेके जाएं तो क्या आएगा, डेल पावर एन और एफ एक्स, ये तो मैं प्रूफ ही करा दे रहा हूँ एक तरीके से, ठीक है। एन तक ले जाएंगे तो देखिए ए नॉट तो ठीक है बच्चों, टू था तो दो फैक्टर तक गया, एन है तो एन फैक्टर तक जाएगा कि नहीं जाएगा, n n minus one n minus two dot dot dot, एक तरीके से फैक्टोरियल नोटेशन जैसे नहीं लग रहा है, हाँ ये फैक्टोरियल नोटेशन ही है। एच पे कितनी पावर चढ़ जाएगी, जितनी पावर लिखी है उतनी पावर चढ़ जाएगी, एन हो जाएगी, और एक्स पे पावर एन माइनस एन यानी जीरो, यानी एन पूरा हट जाएगा। तो कुल मिलाकर हमारा क्या बनेगा, ये बहुत ही मेन टर्म है, याद रखिएगा, A naught n factorial, factorial तो बोलते हैं, और एच पावर एन, चलेगा बात। तो इसे याद रखिएगा, जब भी हम लोग किसी पॉलिनोमियल का एन बारी या जितनी भी पावर होती है उसकी उतनी बार करते हैं तो ये निकल के आता है, ठीक है। तो यहाँ से दो कंसिक्वेंस और निकल के आते हैं, क्या रिजल्ट निकल के आते हैं, क्या कंसिक्वेंस, रिजल्ट या कंसिक्वेंस बोलिए एक ही बात है। तो पहला कंसिक्वेंस जो निकल के आता है वो ये निकल के आता है उस थ्योरम से, वैसे थ्योरम थी वो छोटी सी, है ना, कि अगर हम एक और आगे बढ़ते, एक और आगे बढ़ते, पेन को क्या हो गया, एक और आगे बढ़ते बच्चों, और हमारे पॉलिनोमियल की जो डिग्री है वो एन ही है, एक और आगे आप बढ़ते तो क्या होता भाई, ऐसे लिखते हैं आप, डेल ऑफ एक डेल बाहर कर देते हैं और एक डेल जो है पावर एन, सॉरी एक डेल बाहर ही रहने देते और पावर एन तक चला जाता। और अभी पावर एन को प्रूव करके आए कि वो ए नॉट एन फैक्टोरियल और एच पावर एन होता है, मतलब एक तरीके से देखा जाए इसमें एक्स का टर्म बचा ही नहीं, तो ये क्या हो गया, ये तो कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का एक बार और बढ़ाओगे तो जीरो हो जाएगा। सिंपल सी बात है, जब आप एन बार डिफरेंशिएशन कर रहे हो, एन एन ऑर्डर का मतलब एन पावर है इसकी, ठीक है, तो एन से एन बार करोगे तो कांस्टेंट ही आएगा। भाई डिफरेंशिएशन याद है आपको, जितनी डिग्री होती थी पॉलिनोमियल की उतनी बार डिफरेंशिएशन करते थे कांस्टेंट आता था। एक बार ही एक्स्ट्रा करोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ये बात क्लियर है एकदम, हाँ ध्यान रखिएगा। यहीं से एक छोटा सा कंसिक्वेंस ये भी है कि अगर मैं इसे एन प्लस वन बार लिखूं और सिंपल सा पॉलिनोमियल एक्स पावर एन लिखूं तो आप क्या जान रहे हो, उसको जीरो ही आएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। अगर इसका उल्टा सोचेंगे तो ये भी थ्योरम इसकी उल्टी भी सही है, मतलब कन्वर्स जो होगा। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अब हम लोग प्रॉपर एक्सरसाइज की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। ये वीडियो 43 मिनट्स का है, कल मैं नहीं अपलोड कर पाया, लेकिन अब से प्रॉमिस है कि रोज़ अपलोड होगी वीडियो। मैं तो इस सीन में भी हूँ कि दो बुक एक साथ चला दूँ, इसको और कॉम्प्लेक्स को एक साथ चला दूँ। आप कमेंट कीजिएगा कि क्या मुझे चलाना चाहिए।
ठीक है, या इसी पे इसी को तेज़ी से बढ़ाना चाहिए, जैसा होगा आप बताइएगा मुझे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और भी आगे पढ़ेंगे, इस चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे आपके अपने प्यारे से चैनल MathVath पर। जय श्री राम।